नमस्कार, स्वागत है न्यूज लाइव में। मैं हूँ आपके साथ अदिति मिश्रा। नागरिकता कानून के विरोध की आग दिल्ली से निकलकर अब लखनऊ तक पहुँच गई है। कल अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में हंगामा हुआ और आज लखनऊ के नदवा कॉलेज में बवाल चल रहा है। आज सुबह से छात्र कॉलेज के अंदर प्रदर्शन कर रहे हैं। प्रदर्शन की खबर मिलते ही पुलिस और प्रशासन के लोग वहाँ मौके पर पहुँच गए, जिसे देखकर कॉलेज के अंदर से छात्रों ने पुलिस पर जूते, चप्पल और पत्थर फेंकने शुरू कर दिए। हालाँकि पुलिस ने संयम दिखाते हुए कॉलेज के अंदर प्रवेश नहीं किया, लेकिन बाहर से छात्रों के शांत होने की नसीहतें देती जाती। तो ये तीन तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं नदवा कॉलेज की, जहाँ छात्र प्रदर्शन कर रहे हैं नागरिकता कानून के विरोध में। पुलिस पर पथराव भी किया छात्रों ने। स्थिति तनाव की बनी हुई है। बता दें आपको, पत्थरबाजी की तस्वीरें सामने आई लखनऊ के नदवा कॉलेज से। दिल्ली के जा, दिल्ली के जामिया इस्लामिया विश्वविद्यालय में प्रदर्शन के बाद अब लखनऊ के नदवा कॉलेज में भी प्रदर्शन की तस्वीरें सामने आई हैं। ये तीन तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं नदवा कॉलेज की। और दूसरी तस्वीर में आप देख सकते हैं किस तरीके से छात्र पुलिसकर्मियों पर पत्थर फेंके जा रहे हैं। तो लखनऊ के नदवा कॉलेज में छात्रों के प्रदर्शन की ये तस्वीरें। बता दें आपको, नागरिकता कानून के विरोध में देश भर में उबाल है। कई इलाकों से हिंसक प्रदर्शन की तस्वीरें सामने आई हैं। दिल्ली के बाद यूपी के भी कई जिलों में प्रदर्शन की तस्वीरें। और बता दें आपको कि हिंसा के बाद अलीगढ़ और सहारनपुर में इंटरनेट सेवाएँ बंद कर दी गई हैं। तो वहीं अब लखनऊ के नदवा कॉलेज में छात्रों की ये प्रदर्शन करती हुई तस्वीरें। भारी संख्या में छात्र नदवा कॉलेज में इकट्ठा हुए, जिसके बाद पुलिसकर्मी मनाने के लिए पहुँचे पुलिस के आला अधिकारी छात्रों को, लेकिन छात्र नहीं माने और पुलिसकर्मियों पर पत्थर बरसाने शुरू कर दिए। बता दें कि कल रात से ही तनावपूर्ण माहौल था नदवा कॉलेज के कैंपस में और इसके बाद छात्रों का प्रदर्शन लगातार जारी है, आपको बता दें। और कहीं ना कहीं एक बड़ी लापरवाही यहाँ पुलिस प्रशासन की भी सामने आई। लखनऊ से हमारे सहयोगी शिवा शर्मा हमारे साथ जुड़ चुके हैं। शिवा, नदवा कॉलेज में छात्रों का प्रदर्शन लगातार जारी है, क्या कुछ अपडेट अब है इस पूरे मामले का, जानना चाहेंगे आपसे।
ग्राउंड जीरो पर डीएम अभिषेक प्रकाश और एसपी कलानिधि मौजूद है। कुछ देर पहले ये बात है कि पार्टी की।
तरफ से एक जिला प्रशासन जो छात्र थे उसकी तरफ से पुलिस पार्टी के ऊपर पथराव किया गया था। इस पथराव में कई पुलिसकर्मी भी घायल हुए, लेकिन जिस तरीके से सुबह छात्रों को समझाया जा रहा है वो अपने नदवा कॉलेज के अंदर ही वो सड़क करना है।
शिवा, आपकी आवाज फिलहाल हम तक नहीं पहुंच पा रही है। बता दें आपको कि नदवा कॉलेज में भारी विरोध प्रदर्शन देखने को मिला है छात्रों का। दिल्ली की आग अब लखनऊ तक पहुंच चुकी है और लखनऊ के नदवा कॉलेज में लगातार छात्र प्रदर्शन कर रहे हैं। पत्थरबाजी की छात्रों ने पुलिसकर्मियों के ऊपर, आपको बता दें, जिसके बाद स्थिति तनावपूर्ण बनी हुई है। छात्रों को समझाने की कोशिश भी लगातार जारी है। और आपको बता दें कि सीएम योगी आदित्यनाथ ने भी इस पूरे मामले को लेकर डीजीपी ओपी सिंह को तलब किया और अफवाह फैलाने वालों पर सख्ती से सख्ती बरतने के निर्देश दिए। तो लखनऊ के नदवा कॉलेज में हो रहे विरोध प्रदर्शन में भारी पुलिस बल तैनात है। मौके पर लखनऊ के एसएसपी और डीएम समेत कई आला अधिकारी मौजूद हैं। डीएम एसएसपी ने क्या कुछ कहा है, ये सुनिए।
स्थिति सामान्य है, कंट्रोल के अंतर्गत है। आप जो यूनिवर्सिटी है इसका गेट भी क्लोज्ड है और साथ ही साथ जो स्टूडेंट्स हैं अपने अपने स्थानों पर सब वापस जा रहे हैं और साथ ही साथ जो यूनिवर्सिटी नदवा के प्रशासन है, इनका जो स्थानीय, इनकी जो मैनेजमेंट है और साथ ही साथ जो इनके प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल हैं, प्रॉक्टर हैं, इनको बड़ी सख्ती से कहा गया है कि स्टूडेंट डिसिप्लिन रहें, नियम कानून का सभी पालन करें और कोई भी अगर कानून को अपने हाथ में लेता है तो उसके खिलाफ नियमानुसार दंडात्मक कार्रवाई भी की जाएगी।
आप देख सकते हैं अभी ये सभी छात्र जो हैं लौट रहे हैं। जब बाहर डेढ़ सौ के लगभग लोग आ गए थे, जब उनको अंदर किया गया तो क्षणिक पल के लिए जो है अंदर से तीस सेकंड के लिए पथराव हुआ था, उसको तुरंत संयम दिखाते हुए पुलिस ने कंट्रोल कर लिया है। और अब इनका जो प्रशासन है नदवे का और पुलिस प्रशासन सबने मिल करके समझा बुझा करके अब सबको अंदर करवा दिए, सब लोग अपने छात्रावासों को लौट रहे हैं।
छात्रों के प्रदर्शन पर डीएम का बयान आप सुन रहे थे, जिनका कहना है कि स्थिति अब कंट्रोल में है। बता दें आपको कि आज सुबह हिंसक प्रदर्शन देखने को मिला नदवा में छात्रों का, जिसके बाद डीएम और एसएसपी मौके पर पहुंचे और छात्रों को समझाने बुझाने की कोशिश की। और ये बयान डीएम और एसएसपी का आपको सुना रहे थे। उनका कहना है कि स्थिति अब कंट्रोल में है, छात्र अपने घर जा रहे हैं। नागरिकता कानून के विरोध की आग दिल्ली से अलीगढ़ होते हुए लखनऊ तक पहुंच गई है और ये तीन तस्वीरें आपको दिखाएंगे, जहां तीनों तस्वीरें अलग-अलग शहरों की हैं। यहां छात्र नागरिकता कानून को लेकर विरोध कर रहे हैं। तीनों जगह छात्रों ने उग्र प्रदर्शन किया और पुलिस पर पत्थरबाजी की। ये तीन तस्वीरें दिल्ली, अलीगढ़ और लखनऊ की तस्वीरें अलग-अलग इलाकों की हैं, लेकिन विरोध नागरिकता कानून का तीनों ही जगहों पर। बता दें आपको, दिल्ली में ये हिंसक तस्वीरें जहां बस फूंक दी छात्रों ने, भारी संख्या में छात्रों ने उत्पात मचाया, सड़क पर उतर आए नागरिकता कानून के विरोध में।
और ये दूसरी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं अलीगढ़ की, जहाँ स्थिति काफी तनावपूर्ण है। हिंसक प्रदर्शन के बाद बता दें आपको कि इंटरनेट सेवाएं बंद कर दी गई हैं अलीगढ़ में। वहीं लखनऊ के नदवा कॉलेज में भी छात्रों ने प्रदर्शन किया और फिलहाल स्थिति नियंत्रण में है, आपको बता दें।